फर्रुखाबाद की आर्थिक स्थिति का हाल जानना हो तो होली दीवाली जैसे त्योहारों पर बाजार में भीड़ व बिक्री फर्रुखाबाद की आर्थिक स्थिति का सूचकांक माना जा सकता है। हमारा बाजार ग्रामीण खुशहाली पर निर्भर करता है। कहते हैं गाँव खुशहाल तो शहर खुशहाल। सही कहा गया है। गंगा जमुनी दोव के मध्य नदियों, झील, तालाबों व नालों से घिरा हमारा क्षेत्र ईश्वर का वरदान है। यही वो वरदान है जिसके कारण फर्रुखाबाद प्राचीन काल से कृषि प्रधान उन्नत क्षेत्र रहा है। आज आलू से हमारी पहचान है। फर्रुखाबाद प्राचीन काल से कृषि प्रधान जिला रहा है। फ्रांसीसी म्यूजियम में रखे दानियल दू जारदा के दस्तावेज से पता चलता है कि दू जारदा की फर्रुखाबाद में कृषि व व्यापारिक दोनों गतिविधियां थीं। वह यहाँ किसानों को फाइनेंस करता था। उसके नील व अनाजों के भंडार यहाँ मौजूद थे। बंगश नवाब ने गंगा में वोट सर्विस शुरू की थी। बाद में गंगा में फेरी सर्विस से वह कृषि उत्पाद बड़ी मंडियों में ले जाता व कलकत्ता के माध्यम समुद्र के रास्ते अनाज यूरोप एक्सपोर्ट करता था। आलू, तंबाकू व गन्ना यहाँ के मुख्य उत्पाद हैं। फर्रुखाबाद में आलू के भंडारण के लिए सौ से अधिक कोल्ड स्टोरेज है। यहाँ का उन्नतशील किसान भंडारण की समस्या व लागत मूल्य न मिलने की वजह से बेहाल रहता है। कृषि एक ऐसा कार्य क्षेत्र है जिसमें घर बैठे रोजगार प्रदान करने की ताकत है। दो बातें बिल्कुल स्पष्ट है, फर्रुखाबाद एक कृषि प्रधान जिला था, जहां कृषि के अलावा हस्तशिल्प, लघु उद्योग, सुगंध, बीड़ी, तंबाकू उद्योग आज भी 75 प्रतिशत आबादी की रोजी रोटी का साधन था। लेकिन कृषि मूल्य व सप्लाई लाइन की वजह से किसानी व रोजगार की गहन समस्या खड़ी हो गई है। भारी उद्योग लगाना इस समस्या का निदान नहीं हो सकता। भारी उद्योग लगाने का जो भी प्रयास किया गया था वह सिर्फ वोट लेने के लिए था। यहाँ कृषि से संबंधित इंडस्ट्री की ही आवश्यकता है। जब तक हमारे कृषि प्रधान क्षेत्र को हिंदुस्तान के बड़े शहरों से नहीं जोड़ा जाएगा, क्षेत्रवासियों की जिंदगी में हलचल नहीं बढ़ सकती। पोटेटो चिप्स, पोटेटो स्टार्च जैसे प्रोजेक्ट पर चुनावी बातचीत बहुत की गई, किंतु धरातल पर कुछ नहीं किया गया। फर्रुखाबाद में कृषि विश्वविद्यालय आज की एक आवश्यकता है, जिस पर कभी विचार नहीं किया गया। मौजूदा सरकार द्वारा एक जिला एक उद्योग नीति के अंतर्गत जरदोजी को अलग थलग कर छोड़ देना लाखों कामगारों की जिंदगी से खेलने जैसा कदम था। नतीजा सामने है, यही कामगार अब इलेक्ट्रिक रिक्शा चलाने को मजबूर है। जनप्रतिनिधियों को ये समझ लेना चाहिए कि फर्रुखाबाद की आर्थिक खुशहाली कृषि, जरदोजी, छपाई व अनेकों लघु उद्योगों पर निर्भर है। इसे जारी रखने के प्रयास करना ही पड़ेगा। यदि ग्रामीण आर्थिक व्यवस्था मजबूत है तभी हमारे शहरी बाजार में रौनक आ पाएगी। इस दीपावली पर शहरी बाजार फर्रुखाबाद की आर्थिक स्थिति का थर्मामीटर होगा।
आशा करनी चाहिए इस वर्ष दीपावली ग्रामीण व शहरी दोनों जगह घर घर खुशियां लेकर आएगी। history of farrukhabad अपने सभी दोस्तों को लिए दीपावली के शुभ अवसर पर ढेरों शुभकामनाएं देता है।